बिहार सरकार के शिक्षा विभाग, बिहार EDUCATION DEPARTMENT ने लंबे समय तक चले टालमटोल के बाद छठे दौर के लिए शिक्षकों के नियोजन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इस दौर में क्लास क्लास एक से लेकर आठ तक के लिए नब्बे हजार चार सौ शिक्षकों, TEACHERS का नियोजन होना था। शिक्षा विभाग ने अपनी तरफ से इसको लेकर नियोजन की प्रक्रिया शुरू कर दी है, लेकिन सरकार के द्वारा जो उम्मीद की गई थी उसके मुताबिक अभ्यर्थी ही नियोजन के लिए नहीं पहुंच रहे हैं। जानकारी के मुताबिक छठे दौर के नियोजन की दो काउंसलिंग पूरी होने को है, लेकिन आधी सीटें ही भरी जा सकी है। दूसरी ओर राजधानी पटना, Capital Patna के स्कूलों में शिक्षकों की कमी बरकरार है। शिक्षा विभाग ने स्कूलों में कमी को देखते हुए शिक्षक नियोजन का काम तो शुरू कर दिया, लेकिन उसे इसमें निराशा ही हाथ लगी है। ऐसा इसलिए क्योंकि पहले दौर की काउंसलिंग पूरी हो चुकी है और दूसरे दौर की काउंसलिंग की प्रक्रिया भी अपने अंतिम पड़ाव पर है। लेकिन इसका नतीजा सिफर नजर आ रहा है, क्योंकि अभी तक आधी सीटें भी नहीं भरी हैं। इसके लेकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव Sanjay Kumar, additional chief secretary Sanjay Kumar भी मानते हैं कि अभ्यर्थी उस अनुपात में नहीं पहुंच रहे हैं। उनका कहना है कि नियोजन की प्रक्रिया की शुरुआत से पहले जो शोरगुल था वह शोर नियोजन के दौरान देखने को नहीं मिल रहा है। आंकड़ों के जरिए इसको समझने की कोशिश करें तो छठे दौर के शिक्षक नियोजन, टीचर प्लानिंग की वर्तमान स्थिति के बारे में जानकारी देते हुए अपर मुख्य सचिव ने जी मीडिया को बताया कि पहले फेज की काउंसलिंग में कक्षा एक माइनस पाँच तक में बासठ हजार सात सौ चौदह शिक्षकों का नियोजन होना था, लेकिन छब्बीस हजार दो सौ छियासी पदों पर ही नियोजन हुआ, यानी छत्तीस हजार चार सौ अट्ठाईस सीटें खाली रह गईं। वहीं कक्षा छह से आठ तक तेईस हजार दो सौ छह पदों पर नियोजन होना था, लेकिन यहाँ भी संख्या ग्यारह हजार चार सौ अठहत्तर पर ही आकर रुक गई और बची सीटें अभी भी खाली है। इसके साथ ही आंकड़े की माने तो दूसरे फेज में ग्यारह सौ नियोजन इकाई में नियोजन ही नहीं हुआ है। विभाग की तरफ से इन इकाइयों की जानकारी जुटाई जा रही है। दूसरे फेज में ग्यारह सौ नियोजन इकाई में बहाली होने के बाद ही तीसरे फेज की काउंसलिंग शुरू होगी। वहीं शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने कहा कि पंचायत चुनाव का नियोजन पर असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये ऑनगोइंग प्रोसेस है और अगस्त दो हज़ार उन्नीस में ही इसके लिए अधिसूचना जारी हो चुकी है। छठे चरण की काउंसलिंग में क्लास एक से लेकर आठ तक में नब्बे हजार चार सौ शिक्षकों को बहाल करने का लक्ष्य है, लेकिन अभी तक विभाग इस लक्ष्य से काफी दूर रह गया है। विभाग ने पिछले नियोजन से सबक लेकर इस बार शिक्षक नियोजन को पारदर्शी बनाया है। लिहाजा फर्जी डिग्री के आधार पर नौकरी लेने वाले अब पकड़े जाने को लेकर सतर्क हैं, क्योंकि बिहार में शिक्षक नियोजन का इतिहास काफी विवादित रहा है। शिक्षा विभाग ने अपनी तरफ से पहल तो की है, लेकिन हकीकत ये है कि बिहार के करोड़ों बच्चे एक बार फिर से बगैर शिक्षक के ही पढ़ने को मजबूर होंगे, क्योंकि नियोजन के ताज़ा आंकड़े तो यही बयां कर रहे हैं। Text source Zee news dot India dot com.